हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप ठाकरे और आप हैं मेरे यूट्यूब चैनल worthias पर। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम हमारी सीरीज़ का पार्ट फोर डिस्कस करने वाले हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स ऑफ 2020, जो कि UPSC एंड अदर पीसीएस जो भी सर्विसेज रहती है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो जो भी स्टूडेंट्स नए होंगे चैनल को subscribe कीजिएगा एंड बेल आइकन नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक के पहुंच पाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट टॉपिक है सीजेआई अंडर आरटीआई। तो आपने लास्ट टाइम सुना होगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को आरटीआई एक्ट के अंडर में लाने का जो है डिसीज़न लिया गया था। तो ओवरऑल फ्रेंड्स, इसमें ऐसा है कि आरटीआई से रिलेटेड जो भी प्रोविज़न होते हैं, साथ में इससे रिलेटेड जो भी पॉलिटी के हमारे जो रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं, वो सारे आपको पढ़ना है और ध्यान में रखना है कि आ, क्या जो है इसमें इंपॉर्टेंट प्रोविज़न रहने वाले हैं। नेक्स्ट है हमारा सबरीमाला टेम्पल इशू। इसमें फ्रेंड्स जो वर्डिक्ट्स आ रहे हैं केरला हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के वगैरह, उसमें क्या क्या प्रोविज़न यूज़ हो रहे हैं पॉलिटी सेक्शन के, वो आपको ध्यान में रखना है। अयोध्या वर्डिक्ट के लिए भी सेम, अयोध्या वर्डिक्ट में आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी ध्यान में रखना है फ्रेंड्स, बिकॉज यहाँ पर हिस्टोरिकल काफ़ी सारे चेंजेस हुए थे, तो उसके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आता है friends RCEP and India's experience with the free trade agreement. RCEP क्या है, उसकी बेसिक हिस्ट्री क्या है, साथ में उसके साथ इंडिया ने कब कौन से एग्रीमेंट साइन किए हैं और इंडिया का क्या एक्सपीरियंस रहा है वगैरह, वो आपको पता होना चाहिए। ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट के बारे में पता होना चाहिए, कौन पब्लिश करता है, आ, कौन सी कंट्री का क्या रैंक है, सबसे ज़्यादा माइग्रेंट कौन से कंट्री से है वगैरह वगैरह, सारी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। ड्राफ्ट ई कॉमर्स रूल्स 2019 जो रिलीज़ किए गए थे, तो जो हमारे इंडिया में ई कॉमर्स इंडस्ट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा ग्रो हो रही है फ्रेंड्स, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट ने क्या गाइडलाइंस रिलीज़ की थी। लैंड लीजिंग जो रूल्स थे वो भी चेंज किए गए थे, काफ़ी सारी गाइडलाइंस जो है पब्लिश की गई थी, आपको पता होना चाहिए उसके बारे में, आ, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे क्वेश्चन बनने के चांसेस हो जाते हैं फ्रेंड्स और काफ़ी सारे स्टेटमेंट्स भी बन सकती हैं। नेक्स्ट आता है code on the industrial relation bill, किसने पब्लिश किया था, ओवरऑल उसमें क्या सा, सारे प्रोविज़न थे आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट आता है friends anti terror laws in the country. तो जो टेररिज्म बढ़ते जा रहे हैं, तो एंटी टेरर लॉ जो है किस मिनिस्ट्री ने बनाए थे और क्या प्रोविज़न थे वो आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट आता है friends Bodoland dispute. Bodoland dispute के बारे में यहाँ पर इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स कि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, बोडो कम्युनिटी कौन है, कहाँ से बिलोंग करती है, कौन से स्टेट में कितना पॉपुलेशन है, और ओवरऑल जो है इसमें ban on N D F B extended, मतलब जो ब-, बोडोलैंड, अ, टेरिटरी है उस, उसके ऊपर में सर्टन जो बैन्स एक्ट किए गए थे उन सारी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। ओवरऑल हिस्टोरिकल भी काफ़ी सारे बैन्स उनके ऊपर एक्ट थे तो वो भी पता होने चाहिए। मतलब उस टेरिटरी में एक्सटर्नल माइग्रेशन जो है डिफरेंट कम्युनिटीज़ का वह सेटल नहीं हो सकते थे, उसके बारे में भी कुछ प्रोविज़न बनाए गए थे, वो भी आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट आता है friends the emission gap report. आ, तो यहाँ पर क्या होता है फ्रेंड्स, जो भी हमारा सी ओ टू या जो, आ, अदर गैसेस हैं जो कि पोल्यूशन क्रिएट करते हैं, आ, उससे रिलेटेड रिपोर्ट्स, आ, पब्लिश की गई थी। कौन सी इंस्टीट्यूट ने किया था, क्या था रिपोर्ट में और ओवरऑल क्या उसके रिजल्ट्स एंड आउटकम क्या थे, वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है friends report on the quality of pipe drinking water. तो जो ड्रिंकिंग वाटर से रिलेटेड और, अ, उसकी जो रिपोर्ट थी, मतलब क्या इंडेक्सेस रिलीज़ किए गए थे, वो सारे आपको पता होने चाहिए। कौन सी मिनिस्ट्री ने एंड कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज़ किया था उसके बारे में पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट आता है फ्रेंड इकोलॉजिकल फिस्कल ट्रांसफ़र क्या होता है, इसमें किस चीज़ को और किस पैरामीटर्स को काउंट किया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। और ओवरऑल इसके बारे में जो भी डेटाबेस मेंटेन करती है उस ऑर्गेनाइजेशन का नेम्स वगैरह भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2019। तो ये कौन रिलीज़ करता है, इसके आउटकम्स क्या आए थे, कौन सी कंट्री ने कैसा परफॉर्म किया है, और साथ में फ्रेंड्स इसमें, आ, क्या, जो डिफरेंट, अ, रिजल्ट्स आए हैं और क्या पैरामीटर्स इसमें काउंट किए गए वो सारे पैरामीटर्स भी आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स ओलिव रिडले टर्टल, जो काफ़ी न्यूज़ में रहता है, और ओवरऑल इसका, अ, आई यू सी एन स्टेटस क्या है, और रिमेनिंग जो है ये सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं, स्पीसीज जो है कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन सारी बेसिक पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है friends the transgender person protection of rights act 2019। तो जो ट्रांसजेंडर पर्सन से रिलेटेड जो भी रिफॉर्म्स किए गए थे, उनके जो राइट्स थे उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, और साथ में, अ, जो भी, अ, पॉलिटिकल, अ, जो मतलब आर्टिकल्स या जो सेक्शंस, अ, इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव, वो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण अवार्ड्स 2019। ये अवार्ड कौन रिलीज़ करता है, किस पैरामीटर को देखकर अवार्ड रिलीज़ किया जाता है, एंड ओवरऑल जो है किस स्टेट ने अच्छा परफॉर्म किया है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स टाइफाइड कॉन्जुगेट वैक्सीन, अ, किसने बनाया था, कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया था, एंड ओवरऑल इसके बारे में जो भी है मतलब एक, अ, जो माइक्रोब्स होते हैं, बायोलॉजिकल जो कंपोजिशंस होते हैं, वो सारे आपको पता होने चाहिए। कार्टोसैट 3 क्या है, किसने लॉन्च किया गया था, किस चीज़ के लिए ये सैटेलाइट काम में आता है और ओवरऑल इससे रिलेटेड जो भी डिटेल रहती है, मतलब कौन से ऑर्बिट में प्लेस्ड किया गया था वगैरह वगैरह, वो आपको पता होना चाहिए। Next Ultima Thule renamed as the Arrokoth, ये क्या है, किस कंट्री से रिलेटेड है, किसने रीनेम किया है वगैरह, ये सारी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। इसके ऊपर इवन वन लाइनर क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट आता है हमारा यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क क्या है, किस लिए बनाया गया था, ओवरऑल इसमें कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की रोल प्ले करने वाली है, वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स हमारा पठालगढ़ी मूवमेंट क्या है, कौन से रीजन में जो है ये हुई थी, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है इसके, वो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है प्राइस डिफिशियंसी पेमेंट क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है एंड क्या पैरामीटर्स इसमें इंपॉर्टेंट थे, वो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है friends patent prosecution highway programme, ये किस मिनिस्ट्री ने जो है लॉन्च किया था और किस चीज़ से रिलेटेड है, ओवरऑल ये प्रोजेक्ट जो है या प्रोग्राम क्यों बनाया गया था, वो सारी आप बातें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है इसमें Khadi gets separate H S code, तो ये एच एस कोड क्या होता है, खादी को किस पैरामीटर पर बेस्ड ये मिला था और क्या इसके इम्पोर्टेंट जो है आउटकम्स थे, वो आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट देख O E C D economic outlook 2019, ये क्या है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन रिलीज़ करती है, इसमें क्या-क्या पैरामीटर्स काउंट किए जाते हैं और उसमें क्या कौन सी कंट्री की कौन सी रैंक है, वो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है friends credit linked subsidy service Awas portal, तो ये पोर्टल क्या है, किस चीज़ के लिए बनाया गया था एंड ओवरऑल इसमें कौन सी ministry and the organisation involve है, ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है friends ice dash and the Atithi. Ice dash जो है मेरा पार्ट थ्री जो लेक्चर था उसमें भी मैंने कवर्ड किया था एंड अतिथि, ये दोनों चीज़ें क्या हैं, इसमें क्या इम्पोर्टेंट जो है पैरामीटर्स काउंट होते हैं और ओवरऑल ये किस लिए बनाया गया था, कौन सी मिनिस्ट्री एंड ऑर्गेनाइजेशंस ने बनाया था, ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स हमारा कोडावस कम्युनिटी ऑफ कुर्ग, ये कम्युनिटी कौन है, कहाँ बिलोंग करती है, कौन से रीजन से आती है और किस लिए न्यूज़ में थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स हमारा global terrorism index that is G T I 2019, ये क्या होता है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसको रिलीज़ करती है और क्या पैरामीटर्स देखे जाते हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स इसमें migratory birds die in the Sambhar lake. आपको पता होगा लास्ट टाइम न्यूज़ में सांभर लेक के पास काफ़ी सारी जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं उनकी डेथ हुई थी। राजस्थान गवर्नमेंट ने उनके ऊपर में काफ़ी सारा मतलब एक्शन भी लिया था और रिसर्च भी किया था क्यों डेथ हुई वगैरह। तो ओवरऑल वो कौन से कौन से माइग्रेटरी बर्ड्स रहते हैं, हर साल वहाँ आते हैं, कौन से रीजन से माइग्रेट करते हैं और बर्ड स्पीसीज के नेम्स एंड उनका आई यू सी एन स्टेटस आपको पता होना चाहिए।
नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स इसमें लोकटक इनलैंड वाटरवेज प्रोजेक्ट। तो जो लोकटक हमारा लेक है उसमें इनलैंड वाटरवेज प्रोजेक्ट डिक्लेयर किए गए थे लास्ट टाइम गवर्नमेंट के द्वारा। क्या क्या प्रोजेक्ट डिक्लेयर किए हैं, क्या रिसेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं और क्या आगे जो डेवलपमेंट करने का गवर्नमेंट ने अनाउंस किया वो सारी चीज़ें आपको इससे रिलेटेड पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स इसमें N R C A new policy on man eater tigers. तो जो मैन ईटर टाइगर्स थे, जो मैन के ऊपर में अटैक करते हैं, उनसे रिलेटेड एन आर सी ए ने कुछ पॉलिसीज़ एंड द गाइडलाइंस बनाई थी, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए डिटेल। और ओवरऑल टाइगर्स का आई यू सी एन स्टेटस वगैरह भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि रिसेंटली टाइगर के ऊपर में जो सेंसस बनाया गया था वहाँ पर इंडिया की जो टाइगर पॉपुलेशन है वो डबल हुई थी। तो आपको पता होना चाहिए जो भी टाइगर से रिलेटेड अपडेट्स रहती है वो क्या चेंजेस आए हैं उसमें वगैरह वगैरह। नेक्स्ट आता है friends Meghalaya living root bridges. तो ये क्या है, कौन से रीजन में मेघालय में बिल्ड किए गए हैं और इनका पर्पस क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स ग्लाइफोसेट बेस्ड हर्बिसाइड्स। तो ये क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है, कौन सी क्रॉप्स के लिए यूज़ किया जाता है, इंडिया जो है इसका प्रोडक्शन करता है या या नहीं करता है, रिमेनिंग इसका स्टेटस अदर कंट्रीज से रिलेटेड आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है इसमें फ्रेंड्स ग्रीन क्लाइमेट फंड। ये फंड क्या होता है, कौन इसको रिलीज़ करता है, कौन से ऑर्गेनाइजेशन रिलेटेड है और ओवरऑल ये फंड में क्या पैरामीटर देखे जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स इसमें थ्री एस प्रोजेक्ट क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है और ओवरऑल ये प्रोजेक्ट किसने बनाया था, ये सारी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Indian brain atlas, I B hundred भी बोलते हैं हम लोग इसको। ये किस चीज़ से रिलेटेड है एंड ओवरऑल ये किस लिए बनाया गया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। फास्टैग के बारे में आपको पता ही होगा फ्रेंड्स, बिकॉज ये हमेशा मतलब अभी तक के न्यूज़ में ही चल रहा है और ओवरऑल किस लिए बनाया गया था और मिनिस्ट्री कौन सी इन्वॉल्व है ये आपको पता होनी चाहिए इसमें। सांस कैंपेन क्या है और इसमें क्या पैरामीटर्स जो है वो देखे जाते हैं, किस चीज़ के लिए बनाया गया था, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है friends global bio India summit 2019। ये समिट कहाँ कंडक्ट की गई थी, किस चीज़ के लिए थी और ओवरऑल इसका पर्पज़ क्या था, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स हमारा भारतीय पोषण कृषि कोष, ये क्या है एंड इस, इस ये कोष जो है कौन सी हमारे मिनिस्ट्री ने बनाया था और इसका क्या पर्पज़ था आपको पता होना चाहिए और जो भी की पैरामीटर्स रहते हैं वो आपने पढ़ लेना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट आता है हमारा प्रधानमंत्री, ये कुछ स्कीम्स के नेम है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना, उसकी डिटेल्स एंड नेक्स्ट है इसमें प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। इसमें से दो तीन स्कीम ऑलरेडी ओल्ड ही है फ्रेंड्स, बट इसमें कुछ न्यू अपडेट्स की गई थी इसलिए ये न्यूज़ में थी। और ओवरऑल तीनों के जो बेसिक्स हैं, क्या उनकी की रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन पर्सन एलिजिबल होने वाला है, ये सारी डिटेल आपको पता होनी चाहिए। और इससे रिलेटेड जो भी स्टेटमेंट्स आपको पूछी जाए तो विद द एक्यूरेसी वो आपको आनी चाहिए। And related ministry most importantly आपको पता होनी चाहिए फ्रेंड्स। तो आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक कीजिएगा। डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you so much friends.